बेस्ट टैलेंट के लिए बेस्ट पैसा चाहिए।
वहाँ पे पढ़ने वाले students थोड़ा सा वो अपना ईगो वाला चीज़।
पैकेज मत पूछना।
सामने इंटरव्यूअर सौरभ सर जैसा हो तो थोड़ी सी चेहरे की हवाइयाँ वगैरह उड़ जाती हैं।
हमारे बाद के students होते हैं उनको एक होप रहता है।
पैकेज अगर थोड़ा सा शुरू में ठीक मिल जाए ना।
पैकेज मत पूछना।
हम इससे बचपन से ही प्रताड़ित हुए।
मैं उसके टेस्ट में भी नहीं बैठी थी।
तो IIT ने जो किया है वो बहुत सही है।
पैकेज मत पूछना।
placement की वजह से वो उस कोर्स में जाते हैं।
आप घर से कब तक पैसे मांगोगे?
अस्सी लाख का पैकेज है।
रुपए में दिल्ली में गुजारा हो सकता है?
नहीं हो सकता।
फिर?
तो मैंने रिज़ाइन कर दिया।
और मैं बहुत संतुष्ट हूँ।
प्रोफेशनल डिग्री कर रहे किसी भी छात्र के जीवन में महोत्सव क्या होता है? अगर हमसे पूछेंगे तो हम कहेंगे कि प्लेसमेंट सत्र। पूरी मेहनत करके, जी जान लगाकर, पढ़ाई लिखाई करके ट्रेनिंग निपटाने के बाद अंत में शुरू होती है प्लेसमेंट ड्राइव। और नौकरी का ख्वाब लिए सभी students इस दौड़ में भी दौड़ने लग जाते हैं। दौड़ के अंत में जो इनाम मिलता है उसे कहा जाता है Salary का पैकेज। जितना अच्छा प्रदर्शन उतना अच्छा पैकेज। कई मौकों पर यह इनाम करोड़ों तक भी पहुंच जाता है और अगर बात देश के IITs की करें तो वहां पर तो भैया बड़ा गजब का पैकेज मिलता है। लेकिन अभी-अभी All IITs Placement Committee ने यह निर्णय लिया है कि किसी का भी पैकेज डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, यानी वो ओपनली बताएंगे नहीं कि किसको कितनी Salary का पैकेज मिला है। सारी सैलरीज को मिलाकर वो पैकेज को, अ, निकालकर एक मीन या फिर मीडियन उसका घोषित करेंगे। तो भाई मीन तो यही होता है, औसत, अ, आप जानते ही होंगे औसत क्या होता है, और मीडियन की जो डेफिनेशन है वो हम आपको चलते चलते इसी video में बता देंगे और इसी बीच खबरों से भी और आपको डिटेल्स रूबरू करवा देंगे। लेकिन अभी हम चलते हैं न्यूज़ रूम में, हमारे कुछ साथी हैं, उनसे बातचीत करते हैं कि प्लेसमेंट को लेकर उनका कैसा अनुभव रहा और उनके इंस्टीट्यूट में, अ, किस तरह से होती है प्लेसमेंट ड्राइव। हमारे साथ यहाँ पर, अ, दीपेंद्र मौजूद हैं। तो दीप भाई, आपके इंस्टीट्यूट में भी हुआ था क्या प्लेसमेंट ड्राइव वगैरह, कैसा रहा था?
सभी में होता ही है। आई I M C में जब मैं पढ़ता था तो प्लेसमेंट ड्राइव मतलब हुई तो कई संस्थान आए, ऑब्वियसली न्यूज़ चैनल्स आए। तो मतलब उनका एक तो पहले टेस्ट, जो टेस्ट होता है दो तीन घंटे का प्रॉपर एकदम बोर्ड एग्ज़ाम्स की याद दिला देता है एक एक सवाल। और फिर उसके बाद जो इंटरव्यू, इंटरव्यू में जब सामने इंटरव्यूअर सौरभ सर जैसा हो तो थोड़ी सी चेहरे की हवाइयाँ वगैरह उड़ जाती हैं। बट हाँ, सबसे अल्टीमेट जो आखिरी का जो कहते हैं ना सफ़र का फल, वो होती है Salary. जब Salary अच्छी मिले तो मतलब
आ, आपको मज़ा आया मतलब आपके इंस्टीट्यूट में, है ना? ये हमारे साथ विभावनी है, ये भी अभी अभी पढ़ के निकली हैं किसी संस्थान से, कुछ मतलब अभी रिसेंटली, तुरंत तो नहीं, एक दो साल पहले। तो आपके, आपके इंस्टीट्यूट में भी होता है?
आती है प्लेसमेंट, लेकिन प्लेसमेंट में कभी बैठे नहीं क्योंकि उससे पहले ही मेरी जॉब ऑफ कैंपस हो गई थी।
देखिए भैया, हमारे, हमारे न्यूज़ रूम में बड़े बड़े धुरंधर हैं जिनको प्लेसमेंट ड्राइव की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, वैसी नौकरी हासिल कर लेते हैं। और इसी बीच हमारे साथ सुप्रिया हैं।
आ, मेरे जब मैं थी तो मेरे कैंपस में placement आया था आ, उस समय, और लकीली हमारा बैच ऐसा था हमारे सीनियर्स का या हमारा कि अच्छी खासी संख्या में लोगों का placement हुआ था और एक लंबे गैप के बाद हुआ था, तो ये एक अच्छी चीज़ भी थी। वो जो नॉर्मल दीपेन ने बताया कि प्रोसेस होता है कि एग्ज़ाम, फिर जीडी, इंटरव्यू, उसके बाद जो ये तो एक नॉर्मल प्रोसेस है जो एक हफ्ते में ख़त्म हो जाता है, लेकिन उसके बाद जब क्या होता है, आप जब कहीं से पास आउट हो रहे होते हो तो आप कहीं का एग्ज़ाम भी दिए होते हो। मतलब मैं तो जब ग्रेजुएशन से पास आउट हो रही थी तो मैंने मास्टर्स के लिए भी अप्लाई कर रखा था, तो वो जो दो तीन एक डेढ़ महीने का गैप होता है ना, जिसमें ऐसे दिल धुक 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 करता है कि अरे अगर placement नहीं हुआ तो मास्टर्स में एडमिशन नहीं हुआ तो। खैर लकीली ऐसा दोनों placement भी हो गया था, उसमें मास्टर्स की भी रिजल्ट्स में हो गया था। पर ये कि अच्छी चीज़ है, इससे अब पैकेज को लेकर सबकी अपनी अपनी राय हो सकती है कि अनाउंस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, फिर बताना चाहिए कि नहीं बताना चाहिए। पर जब कंपनीज आती है ना placement के लिए, तो जो हमारे बाद के बच्चे होते हैं, हमारे बाद के students होते हैं, उनको एक होप रहता है कि वो जो पढ़ रहे हैं उसका उनको रिज़ल्ट मिलेगा। क्योंकि अल्टीमेट जब पढ़ाई होती है तो उसका एक वो होता है कि उससे आपको क्या गेन हो रहा है या फिर आप क्या नॉलेज तो होता है, लेकिन वो नॉलेज को आप कैसे यूटिलाइज़ करो।
बिल्कुल, आप कौन से इंस्टीट्यूट से पढ़ी हैं?
मैं माखनलाल से पढ़ी थी।
माखनलाल पूरा?
माखनलाल यूनिवर्सिटी है, माखनलाल नेशनल यूनिवर्सिटी, भोपाल कैंपस है उसका मेन कैंपस, और बाकी भी उसकी कई जगह ब्रांचेज हैं।
बिल्कुल, तो आपने भी वहाँ पर पत्रकारिता की पढ़ाई की है। इसी बीच हमारे साथ माखनलाल चतुर्वेदी यूनिवर्सिटी के एक और छात्र मौजूद है, पूर्व छात्र, जो हमारे न्यूज़ रूम की शोभा बढ़ा रहे हैं, विकास जी। तो विकास जी, आपका कैसा अनुभव रहा placement में?
पहले तो मेरे विश्वविद्यालय का नाम पूरा लीजिए, माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय।
देख लो भैया, सुप्रिया ने पूरा नहीं बताया था, मैं भी नहीं जानता था, इन्होंने बता दिया है।
बता दिया आप मध्य प्रदेश से हैं, आप मध्य प्रदेश से हैं और उन्हें बता रहे थे, हाँ गलत बात है।
बढ़िया ब्रांड एम्बेसडर बने। हाँ।
हाँ पूछिए।
हाँ, तो आपके आपकी यूनिवर्सिटी में भी जैसा सुप्रिया ने बताया placement ड्राइव चलता है, तो आपको क्या placement ड्राइव से कुछ फ़ायदा हुआ था या आप भी विभावरी की तरह पहले ही निकाल लिए थे?
आ, मैं यहाँ नोएडा कैंपस में पढ़ता था, माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय के, और हम लोगों का कैंपस placement हुआ था। आ, बहुत सारे मीडिया संस्थान आए थे, जिसमें से हम लोग बारह स्टूडेंट थे, जो हमारे बैच में तीस में से बारह लोगों का एक ही संस्थान में हुआ था, राजस्थान पत्रिका में। तो हम लोगों का तो कैंपस सिलेक्शन हुआ था। पैकेज मत पूछना।
<laughs> तो भाई पैकेज तो पर्सनल चीज़ है। वो कहते हैं ना कि मतलब किसी भी महिला से उसकी उम्र और किसी आदमी से उसकी आय नहीं पूछी जाती। लेकिन इसी बीच हमारे बीच क्योंकि IIT की बातचीत चल रही है, इंजीनियरिंग की बात चल रही है, तो हमारे साथ एक इंजीनियर भी मौजूद हैं। सौरभ हमारे न्यूज़ रूम में इंजीनियर हैं और इंजीनियरिंग करने के बाद पत्रकारिता कर रहे हैं, तो इनका अनुभव कुछ दिलचस्प होगा, मैं इनसे जानना चाहूँगा। दोस्त, आपका कैसा रहा था placement?
एक तो ये वेरी बहुत वेरी करता है कि आपने कॉलेज कौन सा लिया है, ब्रांच से कंप्रोमाइज़ किया है तो कॉलेज अच्छा नहीं मिलेगा। अगर आपको कॉलेज अच्छा चाहिए तो फिर ब्रांच अच्छा नहीं मिलेगा। तो प्लेसमेंट अच्छा था। अक्सर अगर बहुत मास में जब प्लेसमेंट होते हैं तो बहुत अच्छे प्लेसमेंट नहीं होते। कुछ ही कंपनियाँ होती हैं जो बहुत अच्छा प्लेसमेंट ले जाती हैं और फिर वो माहौल ख़राब कर देते हैं कि अरे इतने लाख का पैकेज चला गया है और फिर सबको लगता है कि अरे हमारा क्या होगा। तो
अच्छा, आप लाखों की बात कर रहे हैं, IITs में करोड़ों की भी बात हो जाती है।
हाँ होता है, बिल्कुल होता है, पर आ, अगर आप उस खबर को पढ़ेंगे उसमें ही बताया गया है कि बाद में फिर उसे कम किया गया है। पहले काफ़ी बड़े नंबर दिखा दिए गए थे। तो वो कुछ ही प्लेसमेंट होते हैं, लाइक अगर सौ परसेंट के दायरे में देखा जाए तो कुछ ही परसेंटेज ऐसे होते हैं जिसमें करोड़ों के पैकेज होते हैं, बाकी सब लाखों में ही रहते हैं। और फिर आ, बाकी आप क्या जाना।
अच्छा, आप भी इंजीनियरिंग किए हुए हो, तो क्योंकि आपने खबर का जिक्र किया, खबर में ये कहा गया है कि स्टूडेंट्स पर और बाकी पेरेंट्स पर ये प्रेशर बनता है कि यार उनका इतने करोड़ का पैकेज चला गया, हमारे बालक का तो कम गया, या स्टूडेंट खुद सोचता है कि मेरा पैकेज तो कम है, इससे सही में प्रेशर बनता है?
हाँ बिल्कुल, जैसे जब प्रोसेस लास्ट ईयर आने से पहले ही सबके माइंड में ये हो जाता है कि हाँ कंपनियाँ आएंगी और फिर आपको ले जाएंगी, तो एक साल पहले से सब जीडी इन सब की तैयारी करने लगते हैं। और मैं जैसा मैंने पहले भी कहा था कि कुछ कंपनियाँ होती हैं जो सच में काफ़ी अच्छा पैकेज ऑफ़र करती हैं, पर वो कुछ ही परसेंटेज होता है और उनको हम एग्जांपल नहीं मान सकते कि सबका ही ऐसा होता है। तो वो बाकी सब पे तो प्रेशर डालता ही है कि सपोज़ अगर एवरेज चार से पाँच लाख का जा रहा है एक बहुत गंदे कॉलेज में।
दोस्त ये बताओ, अ, कौन सी कम, क्योंकि ब्रांच का आप बार-बार जिक्र कर रहे हैं, तो कौन सी ब्रांच और कौन सी कंपनी, कुछ एग्जांपल बताओ जिसमें अच्छा पैकेज मिल जाता है।
Obviously C S computer science ऐसे ब्रांच है जिसमें हमेशा अच्छा पैकेज होता है।
कंप्यूटर साइंस।
uh, फिर जैसे एक uh, सोच बनी होती है, जैसे सिविल और मैकेनिकल में अक्सर uh, सरकारी जो नौकरियाँ होती है ज़्यादा उधर के लोग देखते हैं जो उस ब्रांच को चूज़ करते हैं। सी एस वाले अक्सर यही सोचते हैं कि उनकी प्राइवेट कंपनी में ही नौकरी रहेगी और उनका पैकेज उतना ही हाई होगा। तो पर ऐसा नहीं है, कुछ पी एस यूज़ और बहुत सारी कंपनी हायर करती हैं अदर ब्रांच में भी, पर वो बहुत कम परसेंटेज है। वही बात है कि हम उसे एग्जांपल नहीं मान सकते, ऐसा हम बहुत अच्छे पैकेज को एग्जांपल मान लें कि नहीं IIT में हर बंदा करोड़ का पैकेज लेता है। हाँ, एक संभावना रहती है हमेशा।
अच्छा, अब सौरभ खबर की बात कर रहे हैं और बता रहे हैं कि करोड़ों का पैकेज और लाखों का पैकेज, इसकी हकीकत क्या है। तो इसी बीच मैं आपको खबर की एक और चीज़ बता देता हूं कि ये जो फैसला लिया गया है All IITs Placement Committee यानी AIPC के द्वारा, वो इसलिए लिया गया है क्योंकि अभी-अभी पिछले हफ्ते IIT Bombay ने एक लिस्ट जारी की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हमारे संस्थान से करीब 85 से ज़्यादा बच्चों को 1 करोड़ से ज़्यादा का सालाना पैकेज मिला है। उसके बाद फिर AIPC ने एक बैठक की जिसमें यह निर्णय लिया गया कि यार इससे प्रेशर बढ़ेगा सब students के ऊपर, इसको हम डिस्क्लोज नहीं करते हैं, उनका एक औसत बताते हैं। तो ये खबर का एक और पहलू है। हमारे साथ अंजलि हैं, अंजलि भी अभी-अभी ग्रेजुएट हुई हैं। अंजलि, आप बताइए आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा?
हाँ, मैं अभी अभी ग्रेजुएट हुई हूँ, एक दो दिन बाद मेरी कॉन्वोकेशन भी है तो मुझे डिग्री भी मिल जाएगी। मेरा एक्सपीरियंस ऐसा रहा कि मेरे कॉलेज में प्लेसमेंट सेल में कोई ख़ास कंपनीज़ नहीं आई थी। एक कंपनी आई थी सिर्फ, जो कि एक या दो बच्चों को लेके गई थी, तो मैं उसके टेस्ट में भी नहीं बैठी थी क्योंकि उन्होंने पहले ही अपनी सैलरी डिस्क्लोज़ कर दी थी जो कि काफ़ी कम थी। और मेरा उस टाइम प्लान था कि मैं मास्टर्स में जाऊँ, लेकिन हाँ, कॉलेज प्लेसमेंट्स ऐसा होता है कि एडमिशन लेने के पहले से ही बच्चे इंटरनेट पर ये सर्च करने लगते हैं कि इस कॉलेज का प्लेसमेंट कैसा है, और प्लेसमेंट की वजह से वो उस कोर्स में जाते हैं, उस कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, वरना क्यों बच्चे पढ़ने जाते हैं <laughs> प्लेसमेंट के लिए ना। तो ठीक रहा, मुझे नहीं मिला प्लेसमेंट, मैं खुद से आई हूँ।
इसी बीच मैंने आपसे कहा था कि मैं मीडियन के बारे में भी बताऊंगा। तो मीन तो एक कॉमन जो एवरेज निकलता है किसी भी चीज़ का वो होता है। मीडियन ये होता है कि कोई भी एक नंबर की सीरीज़ है, कई सारी उसमें संख्याएं हैं, तो पूरी संख्याओं को इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में जमा कर जो बीच में जो भी नंबर आता है उसको मीडियन कहा जाता है। जैसे एक से लेकर दस तक के अगर हम जमाएं तो पाँच बीच में आता है तो उसका मीडियन पाँच होगा। तो इस तरह से भी एक कैलकुलेशन उसका है। अब यहाँ पर हमारे साथ और हमारे कुछ साथी हैं, सूर्यकांत जी हैं, ये भी टेक्निकल बैकग्राउंड से हैं, इनकी भी हम थोड़ी सी प्लेसमेंट से रिलेटेड वेदना या फिर अपेक्षाएं या जो भी रहा वो जान लेते हैं किससे।
यार मेरी ना देखो प्लेसमेंट से रिलेटेड तो कोई शिकायत नहीं है, ठीक है। शिकायत ज़रा दूजे किस्म की है, ये जो पैकेज वाली बात है ना, तो हम इससे बचपन से ही प्रताड़ित हुए। <laughs> प्रताड़ित ऐसे हुए कि पैकेज को लेकर के ना बहुत सारे कंफ्यूजिंग हैं। जैसे कि आ, मतलब आपका पैकेज छः लाख रुपए है तो आम समझ में ये होगा कि छः लाख डिवाइड बाई बारह, ठीक है। तो ऐसा हमारे साथ बहुत होता था, जब हम छोटे थे तो हमारे जो बड़े वहाँ पे लोग पढ़ने गए, फिर उनको नौकरी वगैरह लग गई, तो पापा जी से लेके तमाम लोग बोले पता है उसको इतने का पैकेज मिला है, और वो डिवाइड होता था बारह से। तो हमें बड़ा अजीब लगता था, हाँ यार इतने पैसे मिलते होंगे। फिर बाद में जब हम नौकरी में आए तो हमें समझ में आया कि ये जो छः लाख हैं डिवाइड बाई बारह तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो उसके
वो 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 कैसे हैं हमें बताइए, क्योंकि एक वो सैलरी और सीटीसी का भी बड़ा विवाद चलता है बीच में कि हाँ इन हैंड सैलरी कितनी और सीटीसी कितनी है।
आ, एक इन हैंड सैलरी, सीटीसी और कई सारे मतलब हिडन भी हैं, छुपी हुई चीज़ें भी होती हैं जो आपको कंपनियां देती हैं, और उनके अपने अपने तरीके हो सकते हैं, है ना। पैकेज वाली बात है या सीटीसी वाली बात है, कंपनी टू कंपनी अलग अलग होती है। कंपनियां बहुत कुछ जोड़ के देती हैं। कई कंपनियां जो आपके लोकल के खर्चे होते हैं ना, जैसे कि पेट्रोल का खर्चा, उन सबको भी जोड़ के रखा हुआ है, बहुत कंपनियां करती हैं। तो पैकेज को आप सीधे इससे नहीं जोड़ सकते हो कि किसी को अगर एक करोड़ रुपए का पैकेज दिया गया है, है ना, तो उसमें उसका इंसेंटिव होगा, उसके बोनस होंगे, उस कंपनियों के ज्वाइनिंग बोनस भी होते हैं, जैसे गूगल जैसी कंपनियां ऐसा ऑफर करती हैं, है ना। तो उस साल जो पैसा मिलेगा वो ज्वाइनिंग बोनस होगा, अगले साल से वो कम हो जाएगा, है ना। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, बहुत सारे फैक्टर हैं। तो ये एक सिंपल कैलकुलेशन कर लेना कि छः लाख रुपए डिवाइड बाई बारह किए तो कितने हो गए, पचास हज़ार, है ना? तो पचास हज़ार तो नहीं है, है ना, कम ही मिलेंगे। और कम मिलने में कोई बुराई नहीं, वो कैलकुलेशन है, उसमें आपका पी एफ का पैसा भी कट रहा होता है, तमाम चीज़ें होती हैं। तो IIT ने जो किया है वो बहुत सही है, हाँ, मतलब क्यों ही बताना।
बहुत सही किया है,
देखो IIT अपने आप में एक बहुत बड़ा संस्थान है, ठीक है। आप वहाँ जो लोग चुने जाते हैं, अब मुझे अंदाज़ा नहीं आजकल सर कितने दस हज़ार लोग साल भरे में चुने जाते होंगे, मेरे टाइम पे साढ़े तीन हज़ार थे, उनतालीस सौ लोग चुने जाते थे। तो अब ऐसे में वो दस हज़ार लोग चुने गए हैं, उनके ऊपर एक तो वो प्रेशर था जो उन्होंने कैसे करके पार किया, और अब फिर नौकरी, फिर पैकेज का प्रेशर। तो बहुत अच्छा है कि बस ये बताओ, हाँ भाई अच्छा पैकेज मिला है, मौज करो, किसको कितना पैसा मिल रहा है वो जैसे तुमने बोला पर्सनल बात है, है ना, निजी।
प्रेशर क्रिएट नहीं करना चाहिए। तो हमारे साथ प्रशांत हैं, प्रशांत भी प्लेसमेंट पर कुछ बात करना चाहेंगे, पैकेज बताना चाहेंगे, क्या उनकी पर्सनल इस चीज़ में कोई किस्सा रहा हो कुछ?
तो प्लेसमेंट क्या मतलब मैं जो IITs ने डिसीजन लिया है उस पर बात करूँगा। और जैसे अभी सूर्यकांत जी बोल रहे थे, तो मतलब देश में इस वक्त तेईस IITs हैं और सत्रह हज़ार से ज़्यादा सीट्स होती हैं उसमें। तो मेरे हिसाब से डिसीजन बहुत अच्छा है। हाँ, क्योंकि होता ऐसा है कि अब जैसे मैं भी जब छोटा था, मैं स्कूल में था, तो न्यूज़पेपर्स वाले क्या करते हैं कि वहाँ तो जो हाईएस्ट पैकेज गया है, एक करोड़, डेढ़ करोड़, तीन करोड़, हेडिंग में वो छपता है, ठीक है। तो पेरेंट्स अपने बच्चों पर वो एक प्रेशर डालते हैं कि वो देखो उस IIT में इतना अच्छा पैकेज गया है, हाँ। तो वो बच्चों को एक सपना दिखाने लगते हैं, हाँ, विच इज़ वेरी रॉन्ग, हाँ। और जबकि असलियत दूसरी होती है, क्योंकि एक या दो या मतलब मैक्सिमम IITs में किसी भी बच्चे का एक करोड़ का पैकेज नहीं लगा होता है, हाँ। तो एक अगर असल मेट्रिक देखेंगे आप तो वो एवरेज और मीन पैकेज है, हाँ, जो भी आपने बताया, एक वो चीज़ है। तो मेनली देखना तो वही चाहिए। अब आप करोड़ सबको नहीं मिलता, पहली बात तो ये है। तो मेट्रिक वही है, एवरेज और मीन, वो ज़्यादा अच्छा है, बाकी डिसीजन बहुत अच्छा है, ऐसा ही होना चाहिए।
तो हमारे साथ शिवांगी हैं, शिवांगी भी अभी अभी पोस्ट ग्रेजुएट हुई हैं शायद। और शिवांगी ये बताओ, जब IIT के पैकेज डिस्क्लोज होते हैं कि भाई उसको एक करोड़ का मिल गया, यहाँ पे तो इतना करोड़ों का पैकेज आ रहा है, लाखों का पैकेज आ रहा है, आपके ऊपर भी कुछ प्रेशर बना था कि यार इंजीनियरिंग कर लो, पेरेंट्स ने बनाया था कि अपनी फील्ड में मत जाओ, इंजीनियरिंग करो, वहाँ तो इतना पैकेज मिलता है, क्या?
मुझे अ, ये प्रेशर तो कभी फील नहीं हुआ क्योंकि मेरे पेरेंट्स ने ही मुझे बोला था कि तुम ह्यूमैनिटीज़ लो, आर्ट्स लो। तो मुझे ऐसे ये वाला पैकेज वाला तो नहीं हुआ, फैमिली की तरफ से मुझे कभी कुछ फील नहीं हुआ। बट हाँ, जब मैं ऐसे ग्रेजुएशन में थी तब एक काइंड ऑफ प्रेशर जैसा मुझे फील हुआ था, वो प्लेसमेंट को लेकर नहीं था, वो इस तरीके का होता है कि आई थिंक मुझे लगता है कि वो इतनी बड़ी संस्थान है तो वहाँ पे पढ़ने वाले students थोड़ा सा वो अपना ईगो वाला चीज़ हल्का वो थोड़ा सा कि हाँ हम IIT से हैं, हमारी इतनी प्लेसमेंट इतने की लगती है। और उसी में एक मेरा फ्रेंड है जो IIT पटना में था, उसने मुझे बताया था कि उसके कैंपस में पाँच छः लाख की अगर पैकेज के लिए आते हैं तो वो लोग तो बैठते ही नहीं हैं, तो उनको चाहिए दस बारह लाख का पैकेज चाहिए। उसके बाद भी दो साल बाद कहते हैं कि नहीं यार अच्छा पैसा नहीं है यार। उसके बाद उनका पैकेज तीस का होता है, फिर पचपन लाख का भी होता है। उसके बाद फिर एक दिन जब मैं बहुत साल बाद उनसे फ़ोन पे बात करती हूँ, मैं कहती हूँ अब बताइए कैसे हैं आप, तो जॉब उन्होंने मुझसे पूछा तुम्हारा जॉब कैसा चल रहा है, मैंने बताया अच्छा। मैंने बोला आपका? तो मैंने रिज़ाइन कर दिया। मैंने बोला क्यों? यार कहीं और कर लिया। मैं बोले पैकेज कितने का है? तो उससे बताया अस्सी लाख का पैकेज है।
ओ भाई।
<laughs> तो अभी ये चीज़ है तो ठीक है, बट हम खुश हैं, हमें जितना मिल रहा है हम खुश हैं,
बात सेटिस्फेक्शन की है।
कि क्योंकि ज़रूरी है कि फिर अगर आप मटेरियलिज्म में अगर जीने लगते हैं, ज़रूरी नहीं है कि अगर आप उतना पैसा कमा रहे हैं तो उसमें आप खुश ही हो। आप काम करने में भी हो सकते हैं, खुश हो सकते हैं अगर आप अपने काम से खुश हैं तो।
तो भैया हमने सबसे तो जान लिया न्यूज़ रूम में किसका कैसा एक्सपीरियंस रहा प्लेसमेंट से रिलेटेड, पैकेज से रिलेटेड। हम भी एक संस्थान से पढ़े हैं, Indian Institute of Mass Communication New Delhi, और हमारे जो संपादक महोदय हैं, संपादक महोदय भी वहीं से पढ़े हैं, आईआईएमसी से। सर आप जब आईएमसी में थे तब भी कुछ प्लेसमेंट वगैरह, प्लेसमेंट ड्राइव का, रजत जी हमारे जो प्रोडक्शन के हेड हैं वो आईआईएमसी से हैं, और उपासना हमारे साथ मौजूद है वो आईआईएमसी से हैं, दीप जिससे हम इस वीडियो की शुरुआत हुई थी वो आईआईएमसी से। मतलब इस न्यूज़ रूम में आपको आयुष हमारे साथ, विपिन, <laughs> विपिन आ जाइए, जल्दी आ जाइए, वो एमसीयू से हैं।
अब नहीं, अब अब दिक्कत ये होगी कि अब तो अब जब सबसे पूछोगे प्लेसमेंट में Salary कितनी थी तो आईएमसी कोई जाएगा नहीं उस चक्कर में, क्या कर रहे हो?
अब देखिए सर भी हमारे साथ
Package आया बहुत बड़ा, तो ये
IIT से रिलेटेड सर, अभी वो करोड़ वाला में है ना, तो उसमें नहीं, बिल्कुल नहीं है, तो रजत जी फंसा रहे हैं मुझे। मतलब मैं ये पूछने वाला हूँ कि प्लेसमेंट ड्राइव से और पैकेज से आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा, इज इट फाइन, कैसा रहा मतलब एक्सपेक्टेशन के हिसाब से?
बहुत ज़्यादा ख़राब, क्योंकि वो साल बहुत मुश्किल था। 2007 में मैं पढ़ के निकला था आईएमसी से, और अंग्रेज़ी वालों का मतलब जिनको हमने पढ़ाया था, है ना, उनका हो गया था क्योंकि वो अंग्रेज़ी में थे।
हाँ। अच्छा, अच्छा,
किसी का इंडियन एक्सप्रेस में, किसी का बिजनेस स्टैंडर्ड में, हिंदी में कोई आया नहीं। नवभारत टाइम्स आया था, उनने रिजल्ट देर से डिक्लेयर किया। स्टार न्यूज़ होता था, वहाँ इंटर्नशिप करने गए, उनने भी बहुत देर से किया। हो इन दोनों जगह गया था, पर एक तब चैनल लॉन्च हो रहा था लाइव इंडिया, उनने हमको दी थी नौकरी, बढ़िया बावन सौ रुपया महीने का देते थे, महीने का, रोज़ का नहीं।
अच्छा,
अच्छा भी कितना खुश हो रहा है यार ये।
बावन सौ रुपये में दिल्ली में गुजारा हो सकता है?
नहीं हो सकता, तब भी नहीं हो सकता।
फिर हाँ, वो तो भला हो, भला हो हमारे दोस्तों का जिन्होंने हमको पाला कुछ महीने, जब तक हमें ना।
तो इससे, इससे एक और सवाल नहीं, इससे एक और सवाल उपजता है कि आप एचजे में थे और आप ईजे में किसको पढ़ाते थे?
एच जे मतलब हिंदी जर्नलिज्म और ई जे मतलब इंग्लिश जर्नलिज्म। ये, ये जो है थोड़ी सी पर्सनल वाली टॉक हो गई है।
मेरे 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 कई सम्माननीय मित्र थे जो इंग्लिश जर्नलिज्म और दूसरे विभागों में थे, मैं उन्हें पढ़ाता था। पढ़ाता क्या था? <laughs> मैं रहता गलती, मैं रहता गलती।
मैं भी पढ़ता था।
नहीं नहीं, इंग्लिश में देखिए, ये it's a serious concern, used to be, thankfully I can proudly say Lallantop में ये नहीं है कि डिस्पैरिटी uh, बहुत है हिंदी और इंग्लिश जर्नलिज्म के पे पे स्केल में। तो जब ये हम लोगों ने शुरू किया Lallantop, तब ये भी था कि भाई इंडस्ट्री इंडस्ट्री में बेस्ट देना है, हिंदी इंडस्ट्री में नहीं, इंडस्ट्री में बेस्ट अगर आप डिज़र्व करते हो तो आपका काम बेस्ट होना चाहिए। जैसे हम लोग, आई कैन प्राउडली से, हमारी स्पोर्ट्स टीम ने प्रवीण कुमार पे रिसर्च की, प्रोडक्शन टीम ने इतना शानदार प्रोमो काटा, सब लोगों ने सवाल पूछे और अंग्रेज़ी के ज़्यादातर बड़े संस्थानों ने उस इंटरव्यू के चंक्स उठा के खबर बनाई। तो अगर आप ये चाहते हो कि आप हिंदी में कंटेंट बनाओ जिसको हर कोई एक्नॉलेज करे, तो फिर आपको हिंदी में बेस्ट टैलेंट चाहिए। बेस्ट टैलेंट के लिए बेस्ट पैसा चाहिए, जो कि अनफॉर्चुनेटली उस टाइम पे नहीं था। पर एक अगर आप आईएमसी जैसे किसी संस्थान से पढ़े हैं तो उसका फ़र्क पड़ता है। आई बी वेरी ऑनेस्ट, अगर आप मेरे सामने आए और आप कहें कि मैं आई एम अहमदाबाद से हूँ, मैं IIT कानपुर से हूँ, दिल्ली से हूँ, तो जैसे हमारे यहाँ आयुष आए इंटर्नशिप करने, तो बहुत सारे सीवी थे, जैसे उसने कहा ना मैं IIT गुवाहाटी में हूँ, इंटर्नशिप करना चाहता हूँ, बाद में उन्होंने साइंस का पूरा वर्टिकल शुरू किया। तो एक पहली नज़र तो चली जाती है, पर वो सिर्फ पहली नज़र होती है। I would like to add that. अंततः रजत सेन कैसी डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं, इससे तय होगा कि वो कैसे फिल्म मेकर हैं, इससे नहीं होगा कि उनके पास किस संस्थान की डिग्री है। विपिन किराड़ आईएमसी पढ़ के आए, ये अच्छी बात है, विपिन किराड़ काम अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। तुम भी अच्छा काम कर रही हो क्या? उपासना भी आईएमसी से पढ़ के आई है, इनको भी बहुत अच्छा काम करना है, है ना। तो आप आईएमसी से हो, जामिया से हो, जेएनयू से हो, माखनलाल से हो, बनस्थली से हो, है ना, वो उतना मैटर नहीं। आपके, आप इनमें से कहीं से भी नहीं हो, आपने मासकॉम नहीं भी पढ़ा है ऑफिशियली तो भी कोई दिक्कत नहीं। हमारे यहाँ कई लोग हैं जिन्होंने मासकॉम पढ़ाई नहीं की, आशीष सोशल मीडिया हेड हैं, इन्होंने नहीं की है। सिद्धांत, तुमने की है मासकॉम की पढ़ाई क्या? गाना सुनता है दफ्तर में। मासकॉम की पढ़ाई की तुमने? Thank God. सिद्धांत मोहन ने नहीं की है मासकॉम की पढ़ाई, और ये लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। प्रशांत ने नहीं की है, दर्पण, दर्पण ने तो एमबीए किया, होटल मैनेजमेंट किया है। हाँ, तो पर पैकेज अगर थोड़ा सा शुरू में ठीक मिल जाए ना तो सर्वाइवल भी हो जाए यार।
सर्वाइवल हो जाता है।
मतलब आप घर से कब तक पैसे मांगोगे, ठीक है। दूसरी चीज़, और दिल्ली एनसीआर में गुजारा मुश्किल होता है, और आप ऐसी जगह खाना नहीं खाना चाहते हो तीनों टाइम जहाँ पे पौष्टिक भोजन ना मिलता हो, बहुत मसालेदार हो। आप ढाबे पे तीन टाइम खाना नहीं खाना चाहते हो, तो वो सब दिक्कतें रहती हैं। तो एक बेसिक तो होना चाहिए। मैं तो चाहता हूँ कि इस पर कोई नियम बना दे सरकार कि मिनिमम इतना तो एक लाइवलीहुड के लिए होना ही चाहिए। जैसे मनरेगा का है ना कि इतना पैसा तो मिलना ही चाहिए।
तो वो होता तो है वैसे, वो वेज बोर्ड जब लागू होता है, लेकिन फिर नहीं तो वो वेज बोर्ड का कॉन्ट्राडिक्टरी कंपनीज ये करती है ना, वो जब कॉन्ट्रैक्ट साइन कराती है तो उस पर लिखवा लेते हैं कि हमारे को जितनी Salary मिल रही है वो वेज बोर्ड से ज़्यादा ही मिल रही है और आप सेटिस्फाइड हो उससे, तो लिखवा तो लेती है कंपनी, आपके कॉन्ट्रैक्ट में होता है,
अब वेज बोर्ड वाला सिस्टम ही कहाँ है? नहीं, उसमें वेज बोर्ड वाला लाइन नहीं होता है।
कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है जो जो वेज बोर्ड के हिसाब से जितना पैसा मिलना चाहिए मुझे उससे ज़्यादा मिल रहा है and I am satisfied with it.
आ, मुझे नहीं पता कि कॉन्ट्रैक्ट में ये है कि नहीं, पर मुझे वेज बोर्ड में जो पैसा मिलता है उससे बहुत ज़्यादा मिल रहा है और मैं बहुत संतुष्ट हूँ।
मेरे पापा एचआर में ना तो वो मदद करती है वो। हाँ हाँ।
So, पर तुम्हारा सवाल क्या था?
मेरा सवाल सर यही था, पैकेज और प्लेसमेंट जो हुआ था उस प्रोसेस में आप कितना सेटिस्फाइड थे, और IITs जो, IITs जो डिक्लेयर करते हैं कि भाई इतने करोड़ का पैकेज हमारे यहाँ से चला गया, तो उससे प्रेशर क्रिएट होता है पेरेंट्स और students पर।
नहीं नहीं, बाद में नहीं, अभी देखिए, अंततः आप पैकेज से नहीं जाने जाते हैं कोई भी संस्थान, अंततः आप अपने प्रोफेसर्स और अपने एलुमनाई से जाने जाते हैं, ठीक है। हमारे यहाँ कौन पढ़ाता है और हमारे यहाँ से कौन पढ़कर गया। सुधा मूर्ति जहाँ से पढ़ के आई होंगी, कल्पना चावला जहाँ से पढ़ के आई होंगी, प्रियंका चोपड़ा जहाँ से पढ़ के आई होंगी, है ना, इसरो की साइंटिस्ट जहाँ से पढ़ के आई होंगी, वो लोग कितने गर्व से बताते होंगे, ठीक है। कोई बड़ा साइंटिस्ट, कोई बड़ा इकोनॉमिस्ट, हम लोग, हमसे पूछा जाता है कि साहब जेएनयू, तो हम बोलते हैं साहब जेएनयू वो जहाँ से नोबेल पुरस्कार विजेता अभिजीत बनर्जी पढ़े हैं, जेएनयू वो जहाँ से कमाल के राइटर जिनको पढ़ाया जाता है, सुदीप्तो कविराज जिनकी सोशोलॉजी पॉलिटिकल थ्योरी पढ़ाई जाती है, वो पढ़े हुए हैं, है ना। जेएनयू जहाँ से अब एस जयशंकर जिनकी प्रैग्मेटिव, प्रैग्मेटिक अप्रोच जो है as a foreign affairs minister, उसके पहले फॉरेन सेक्रेटरी और उनके फादर, तो हम लोग ऐसे ही जिक्र करते हैं ना जो मशहूर एलुमनाई हैं उनके ज़रिए। और प्रोफेसर्स के मामले में भी हम लोग जब कहते हैं कि साहब हमारे यहाँ पुष्पेश पंत थे, हमारे यहाँ रोमिला थापर थी, या हमारे यहाँ नामवर सिंह थे, या हमारे यहाँ जो भी प्रोफेसर सुधा पाई थी अलग अलग फील्ड के, तो उससे होता है अंततः प्रोफेसर्स और चर्चित एलुमनाई। कि जैसे आईएमसी में बहुत होता था ना, अरे तुम्हें पता है कि वो आईएमसी से पढ़े हैं।
हमारे हम, हम जब हम लोग पढ़ते थे तो हमारे टाइम पे सर का भी नाम आता था, और जब ओरिएंटेशन हुआ था तब सर की तस्वीर आई थी उसमें कि, अ, सर आने वाले ओरिएंटेशन सर ने लिया भी था। तो भाई ये तो हुई हम लोगों के प्लेसमेंट की बात, हमारे पैकेज से जुड़े अनुभव। आप लोगों के कैसे अनुभव रहे हैं प्लेसमेंट और पैकेज से रिलेटेड, ये ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मेरा नाम है शेख नाविद, कैमरे पर हमारे साथ हैं हनी गुप्ता, और देश और दुनिया से जुड़ी हुई बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए the Lallantop. शुक्रिया।